तो भैया आज After Effects की प्लेलिस्ट में नेक्स्ट वीडियो, मुझे पता काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं बना रहा था, बहुत ज़्यादा बिजी था, बहुत ज़्यादा, और कुछ वीडियोस बनाए भी थे वो गलती से डिलीट हो गए, पता नहीं क्या क्या हो गया। चलिए छोड़िए इस बात को। After Effects में आप लोग को बताऊंगा आज, जब आप ग्राफ एडिटर के अंदर आप जब ग्राफ को एडिट करते हो, की फ्रेम्स लगाते हो, तो उसमें symmetry क्या होती है और symmetry की ज़रूरत कब पड़ती है आपको, और symmetry से आप symmetry अचीव कैसे कर सकते हो। दो तरीके हैं उसमें अचीव करने के, और और भी तरीके होंगे, पर मैं इन दोनों को फॉलो करता हूँ। और उसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि time reverse keyframe क्या होते हैं, उनको आप कैसे यूज़ कर सकते हो, उनका कॉन्सेप्ट, symmetry का कॉन्सेप्ट बताऊंगा। दूसरा, दो पैनल हैं इसके अंदर, <laughs> एक smoother और wiggler. आप smoother और wiggler से क्या कर सकते हो, इन smoother को आप पहले जान लो, बजाय कि मैं आपको बाद में बताऊं। उससे अच्छा है कि आप उसको अभी जान लो, जिससे कुछ प्रॉब्लम्स आपके आगे जाके क्रिएट होंगी तो आप वो smoother से ठीक कर पाएंगे। और wiggler एक एक्स्ट्रा पैनल है जिससे आप काफ़ी अच्छी अच्छी एनिमेशंस बना सकते हैं बहुत ईजिली, बहुत ईजिली, कुछ नहीं करना पड़ेगा उसमें। चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट After Effects की class नंबर तो याद भी नहीं, शायद थर्टीन है। <laughs> ओके चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ एक चीज़ और, मेरी खिड़की में ना कौवा बैठा बहुत देर से, बहुत देर से वेट कर रहा हूँ कि भाई चला जा चला जा, नहीं जा रहा। अगर पीछे से काएँ काएँ की आवाज़ आए प्लीज़ माफ़ कर देना भाई, नहीं जा रहा। देखता हूँ साउंड में काट दूंगा उसको, साउंड एडिटिंग में दबा दूंगा उसके बाद। चलिए ओके। तो देखिए मैंने सिंपल एक ना एक कुछ शेप लेयर्स ली हुई है, शेप लेयर्स मैंने बनाया है। ये मैंने आप लोगों को भी अभी तक शेप लेयर्स बताया नहीं है, पर ठीक है, मुझे सिर्फ अभी आपको डिमॉन्स्ट्रेट करना है तो शेप लेयर भी मैं बताऊंगा जल्दी से। आ, मैंने ये एक नॉर्मल सा एक, एक ये शेप लेयर है, एक ये शेप लेयर है, ये इसका बेस है, और ये जो है इस चीज़ को मैं ऐसे ऐसे पेंडुलम की तरह घुमाऊंगा, और इसका मैंने एंकर पॉइंट इस शेप लेयर का यहाँ पर लिया हुआ है, तो देखिए वो इस तरीके से घूमेगा। ओके तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आया पहले key frame पे, मैंने लगाया रोटेशन का एक key frame, और यहाँ पर आया, यहाँ पर फिर एक रोटेशन का key frame लगाया, और कुछ सेंटर में अराउंड यहाँ आया या फिर यहाँ, यहाँ पर आया, और मैंने एक key frame और लगाया, और पहले key frame पे आया, मैंने इसको किया यहाँ पे सिक्सटी, और के से मैं नेक्स्ट key frame पे जाता हूँ, यहाँ पे भी सिक्सटी कर देता हूँ, और मैं जे से लास्ट बीच वाले key frame पे आया और मैंने इसको कर दिया माइनस सिक्सटी। तो अभी ये जो कुछ एनिमेशन बना है ये कुछ इस तरीके से बना है, देखिए ये ऐसे होगा, ठीक है, देख लीजिए आप, ठीक है। अच्छा नहीं है पर इसको अच्छा करना है। सबसे पहले पकड़ के मैं कर देता हूँ इनको एफ नाइन। अब symmetry क्या होती है, जैसे मैंने देखो इसे एफ नाइन किया है तो देखिए थोड़ा सा अच्छा हुआ पहले से। और देखिए इस एनिमेशन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है कि जब ये इस तरीके से ऊपर जाके नीचे आ रहा है ना, जब ये ऊपर जा रहा है तो उसको थोड़ा सा रुकना चाहिए। और रियल लाइफ में यही होगा, जब ये देखिए यहाँ पे ऊपर जाता है थोड़ा स्लो हो रुके फिर वापस आए, सेम चीज़ इधर स्लो हो रुके फिर वापस आए। एफ नाइन किया है, काफ़ी चीज़ ऐसी हो चुकी हैं कि आधे से ज़्यादा काम हो चुका है। पर देखिए symmetry क्या है, symmetry ये है कि इसके सेंटर पॉइंट से इसके सेंटर पॉइंट से मैं ग्राफ एडिटर के अंदर गया, यहाँ का जो इसके लेफ्ट वाला जो ग्राफ है और जो राइट वाला ग्राफ है उसका जो स्लोप है वो सेम रहना चाहिए हमेशा। अब देखिए वो आप कैसे कर सकते हो। देखो ये जो key frame है, ये जो key frame है, या फिर मैं इस key frame की बात करता हूँ, इस key frame के ऊपर आपका प्ले हेड आता है, मतलब इनकमिंग, और यहाँ से प्ले हेड जाता भी है, मतलब आउटगोइंग, समझ रहे हो। और इस सेंटर से इस तरफ का और इस तरफ का जो स्लोप है वो सेम होना चाहिए, तो आपका वो symmetry बन जाती है। और बहुत सारे एनिमेशंस में आपको सिमेट्रिक करना पड़ता है अपने, अपने ग्राफ को। अब वो सिमेट्रिक कैसे कर सकते हो, देखो इस वाले पॉइंट पे मैंने आपको बोला आउटगोइंग है, इस वाले पॉइंट पे इनकमिंग भी है। सेम इस वाले key frame पे सिर्फ इनकमिंग है, इस पे सिर्फ आ रहा है, मतलब इस वाले key frame का ये वाला जो हैंडल है, ये वाला जो हैंडल है ये इनकमिंग है, और इस वाले key frame का ये वाला जो हैंडल है वो इनकमिंग, इनकमिंग है। अगर मैं इसकी इनकमिंग और इसकी इनकमिंग सेम रखूं, सेम इस वाले key frame का आउटगोइंग ये वाला हैंडल है, इस वाले key frame का आउटगोइंग ये वाला हैंडल है, अगर मैं इसकी आउटगोइंग और इस वाले की आउटगोइंग सेम रखूं तो मेरा पूरा ग्राफ, मतलब ऑल ओवर ग्राफ में आपकी इनकमिंग और आउटगोइंग का जो ये इन्फ्लुएंस हैंडल है उसकी अगर आप लेंथ सेम रखो ना, लेंथ अगर आप सेम सेम रखोगे तो आपका ग्राफ ऑटोमेटिकली सिमेट्रिक बन जाता है। पर इनकी लेंथ को सेम रखना पॉसिबल नहीं होता है। मतलब हम लोग कैसे, मुझे कैसे पता लगा, मैं कोई मेजर तो कर नहीं रहा ना इस हैंडल को, कितने, कितने एम एम का खींच दिया, कितने सेंटीमीटर का खींच दिया, वो तो मैं मेजर नहीं कर सकता। इसलिए हमको इसमें दिया हुआ है एक चीज़, आप सारे key frame सेलेक्ट करो और इस पर राइट क्लिक करो, यहाँ जाओ key frame velocity में, तो यहाँ दिखाता है एक इनकमिंग वेलोसिटी, यहाँ दिखाता है आउटगोइंग वेलोसिटी। मैंने कहा इनकमिंग वेलोसिटी आप कर दो 55, इसमें हिट एंड ट्रायल आपको करना ही पड़ता है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया था इसलिए मुझे पता है 55 पे काफ़ी अच्छा हो रहा था ये, और मैंने आउटगोइंग भी 55 कर दी, तो देखिए देखिए ग्राफ चेंज हो गया है, है ना, ग्राफ चेंज हो गया और सेम हो गया। अब देखिए, देख रहे हो ये पहले से अच्छा है, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी रियल लग रहा है। अगर आपको थोड़ा सा और चेंजेस करने हो तो आप सारे key frame सेलेक्ट करो, हर key frame की इनकमिंग और आउटगोइंग वेलोसिटी की आप स्पीड को आप कम ज़्यादा कर सकते हो। मैंने यहाँ पे 45 किया और इसको भी 45, 45 किया। आप चाहो तो ज़ीरो डिग्री पर, पर सेकंड या आप डिग्री भी चेंज डाल सकते हो, पर डिग्री का हमको एक्चुअली अनुमान लगाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इनकमिंग आउटगोइंग वेलोसिटी का सही रहता है। मैंने किया 45 और अब देखते हैं, हम्म, अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। तो ये symmetry है। और ये देखिए इसके लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, हिट एंड ट्रायल ही करना पड़ता है कि आपको किस तरीके से symmetry मेंटेन करने के लिए इनकमिंग किसी key frame की और आउटगोइंग key frame की बाकी key frame से आप कैसे मैच कर सकते हो, ठीक है। चलिए इसमें एक तरीका, एक चीज़ और बतानी है। मान लीजिए मैंने इसको किया यहाँ से डिलीट, इस key frame को, और मैंने इस key frame को किया कॉपी, इन दोनों key frame को मैंने किया कॉपी कंट्रोल सी से, और मैं एक, एक फ्रेम आगे गया प्ले हेड से। देखिए कंट्रोल दबा रखा है और मैंने राइट एरो की दबाई, मैं सिर्फ एक फ्रेम आगे गया और मैंने किया पेस्ट। क्यों नहीं हुआ भैया, पेस्ट, ठीक है। तो देखिए अब क्या किया उसने, दोनों की फ्रेम, ये दोनों key frame यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी। मतलब ये वाला key frame ये है, ये है और ये वाला key frame ये है। ऑब्वियसली ऐसी बनी <laughs> वो एक ही चीज़ को बार बार कर रहा है। अब मैंने क्या किया, इन दो लास्ट के key frame को पकड़ा और राइट क्लिक किया, key frame असिस्टेंट में जाके मैंने कर दिया time reverse key frame. Time reverse key frame. अब क्या हुआ, ये वाला उसने दोनों key frame को इंटरचेंज कर दिया है। अब ये वाला key frame जो पहले ये था अब वो ये है, सेम ये वाला key frame जो पहले ये था अब वो ये है, ये ये दोनों अब सेम है। और इन, अब इस आप इसको देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और अगर आप इसको डिलीट भी कर दो तो भी आपका चलेगा ये बढ़िया, एक फ्रेम का कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। देखो तो मैंने क्या किया, मैंने symmetry ऐसे बना ली, देखिए कितनी अच्छी symmetry बनी है इसको, मैंने symmetry इसमें ऐसे बना ली। वैसे आप चाहो तो key frame in incoming outgoing velocity से भी कर सकते हो। time reverse keyframe बस क्या करता है, कोई भी key फ्रेम्स होते हैं उनको उनको उल्टा कर देता है। फर्स्ट वाले को लास्ट पे ले आएगा, लास्ट वाले को फर्स्ट पे ले आएगा। और टाइम रिवर्स के लिए आपको दो या दो से ज़्यादा key frame ही चाहिए होते हैं। एक key frame को क्या रिवर्स करोगे, वो तो क्या रिवर्स होगा, कुछ रिवर्स नहीं होगा, ठीक है। चलिए अभी symmetry मैंने आपको बताई और मैंने बताया इनकमिंग और आउटगोइंग वेलोसिटी के बारे में बताया, और अब मैंने आपको बताया time reverse keyframe आपके काम आएगा ही। हम लोग आगे भी कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे जिसमें आपके काम आएगा, ठीक है। अभी मुझे आपको बताना है कुछ दो पैनल हैं इसके अंदर। एक तो विंडोज़ पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ मिलेगा एक wiggler और एक मिलेगा आपको कहाँ गया ये रहा smoother, ठीक है, एक wiggler smoother. अब ये क्या है, मैं इसको भी हाइड कर देता हूँ और मैं एक काम करता हूँ, मैं एक टेक्स्ट लेता हूँ। मैंने, मुझे पता है मैंने आप लोगों को टेक्स्ट के बारे में मैंने भी नहीं बताया अभी, ठीक है। मैंने एक टेक्स्ट लिया और इस टेक्स्ट के ट्रांसफॉर्म में जाकर मैंने इसका एक key frame लगाया स्केल पे और एक key frame लगाया मैंने, एक और लगाया और इस पर स्केल को किया मैंने यहाँ पे बड़ा। इसको मुझे पहले सेंटर कर लेना चाहिए था एंकर पॉइंट को, ओह सॉरी, ठीक है। देखिए ऐसे बड़ा हो रहा है, ठीक है। रोटेशन पे हूँ, नॉर्मल दो key frame लगे हुए हैं। अभी जब मैं इसको रन करूँगा तो ऑब्वियसली नॉर्मल सा एक एनिमेशन है जिसमें स्केलिंग हो रही है। अभी हम एक काम करते हैं, मैं जाता हूँ wiggler के ऊपर, ठीक है, और wiggler लिया मैंने। और wiggler के अंदर मुझे ऑप्शन मिल रहा है अप्लाई टू, पर ये फेड आउट है। मुझे पहले इसको सेलेक्ट करूँगा जिस प्रॉपर्टी पे आपको wiggler लगाना है, टेम्परल पाथ या स्पेशल पाथ। देखिए स्पेशल पाथ नहीं आ रहा है। स्पेशल पाथ क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि मैंने आप लोगों ने मेरी क्लासेस अगर देखी हैं तो मैंने आपको क्या बताया, स्पेशल पाथ वो वो होता है जिसमें एक्चुअली आपकी किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज होती है। यहाँ पर कोई पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, वो एक ही जगह खड़ा हुआ है, सिर्फ बड़ा हो रहा है। तो इसलिए हमको यहाँ पे टेम्परल पाथ चूज़ करना है। स्मूथ लेना है या जैकेट लेना है, चलिए जैकेट लेते हैं। और ऑल इंडिपेंडेंटली बताता हूँ ये करता क्या, ऑल इंडिपेंडेंटली और फ्रीक्वेंसी मैंने ली फाइव और मैग्नीट्यूड थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं। अब और किया मैंने अप्लाई, देखिए यहाँ देखिएगा ना, मैं अप्लाई करता हूँ, देखिए क्या हुआ, उसने की फ्रेम्स लगा दिए अपने आप। wiggler, wiggler क्या करता है, रैंडमली प्रॉपर्टी को चेंज करता है। आप देखिए जो पहले ये हो रहा था, अब देखिए कैसे हो रहा है, है ना, क्योंकि मैंने, आप अचीव तो वही कर रहे हो, लास्ट में आप पहुंच वहीं रहे हो, पर उसने बीच में विगलिंग के मतलब जो पहले लीनियरली बढ़ रहा था वो लीनियरली ना बढ़ के देखिए इस तरीके से बढ़ेगा। और वहीं पर अगर मैं यही wiggler एक रोटेशन में भी लगा दूं और एंड में आके यहाँ पे मैंने कुछ इसको ऐसे घुमा दिया मान लीजिए, ठीक है। तो अब देखिए, और मैंने इस रोटेशन के ऊपर जाके फिर इसके ऊपर भी मैंने wiggler लगा दिया, तो wiggler के भी की फ्रेम आ गए। अब आप देखिए, फिर <laughs> अजीब सा लग रहा है, पर हाँ विगल हो रहा है बीच बीच में। आप चाहो तो इसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर सकते हो। पहले मैं इसके रोटेशन के key frame हटा देता हूँ, सॉरी, ठीक है, और इसको कर देता हूँ ज़ीरो। तो विगलिंग आप समझ गए कि आप रैंडम कभी कभी आप पोजीशन आपको चेंज करनी होती है ना रैंडमली, आपने देखा भी होगा ये ये आजकल इफेक्ट काफ़ी ज़्यादा टेक्स्ट के ऊपर लोग यूज़ भी कर रहे हैं। मैंने कुछ टाइम पहले यूट्यूब पे देखा था। इसको थोड़ा सा ऐसे करो, फिर थोड़ा सा ऐसे करो, इसको इधर लेकर आ जाओ और ऐसे करो, और लास्ट में इसको फिर थोड़ा सा ऐसे कर दो, और इसके ऊपर मैंने लगा दिया wiggler जैकेट। और अब देखिए आप देख रहे हो, समझ लो क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, इससे आप विगलिंग कर सकते हो चीज़ों की। smoother है, smoother क्या होता है, wiggler काम आएगा आपको, नॉलेज होना चाहिए। मुझे आपको इससे पहले इसके बारे में बताना smoother क्या होता है। देखिए अगर आप लोगों ने फ़ोटोशॉप में या इलस्ट्रेटर में काम किया होगा या फिर कहीं भी जहाँ पे आप पाथ ड्रॉ करते हो उस किसी सॉफ्टवेयर पे, तो आपको पता है कि आप जितने कम से कम एंकर पॉइंट लगाते हो उतना आपका पाथ smooth रहता है। जितने ज़्यादा आप एंकर पॉइंट लगाएंगे उतना पाथ आपका ना स्मूथनेस ख़त्म हो जाती है। अगर आपको ध्यान हो तो मैंने कुछ कुछ टाइम पहले आपको ये मोशन स्केच, कहाँ है भैया, मोशन स्केच, इसके बारे में मैंने आपको बताया था मोशन स्केच क्या करता है, ठीक है। अभी मैं इसके बारे में आगे से विस्तार से बताता हूँ। इसको मैं कर देता हूँ बाय रीसेट, इधर लाता हूँ, इसको किया ओके, ठीक है। तो smoother क्या करता है, जब भी आप कोई पाथ, जैसे मोशन स्केच की बात ही करता हूँ, मान लीजिए मैंने मोशन स्केच के इसकी पोजीशन के ऊपर मैंने मोशन स्केच लगाया और स्टार्ट कैप्चरिंग, नहीं देखा हो तो प्लीज़ वो class देख लेना। यहाँ पे क्या करता है, ये आप पाथ ड्रॉ करते हो। अब ये स्टार्ट कैप्चरिंग मतलब जब मैं ड्रॉ करना स्टार्ट करूँगा और मैंने पोजीशन सेलेक्ट किया हुआ है तो पोजीशन के ऊपर ये अपने हमको ये लगा के देगा पाथ, सॉरी यहीं तक, ठीक है, स्टार्ट कैप्चर, ओके, तो अब देखिए ये कुछ इस तरीके से बना है, पर इसने की फ्रेम देखिए कितने कम लगाए हैं, क्योंकि मैंने इसकी स्मूथनिंग ना बहुत कम कर रखी थी नाइन। और मान लीजिए मैं इसकी स्मूथनिंग एकदम ज़ीरो कर दूं और फिर कैप्चरिंग स्टार्ट करूं तो मेरे हर इंस्टेंस पे वो एक की फ्रेम बना रहा है। देखिए कितने सारे की फ्रेम लगाए हैं इसने, कितने सारे की फ्रेम लगाए हैं, है ना। तो smoother ये कर, सॉरी, मोशन स्केच ये करता है कि आपके मोशन को, को भाप के key frame लगा देता है। पर ये मेरा, मुझे लग रहा है कि मेरा पाथ तो मैंने सही लिया है, पर मेरे की फ्रेम्स बहुत ज़्यादा हो गए, मुझे इतना नहीं चाहिए था। या तो अब आप इसको, इसकी स्मूथनिंग आप कम ज़्यादा करोगे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये तो नेक्स्ट इवेंट पे काम करता है जब आप नेक्स्ट कुछ करोगे। अब मुझे इसकी स्मूथनिंग करनी है तो मैं क्या करूँगा, पोजीशन पे जाऊँगा, पाथ मेरा सही है पर मेरे की फ्रेम ज़्यादा लग गए, smoother पे जाऊँगा और मैंने ऐसे स्मूथनिंग, ये टॉलरेंस जो एक्चुअली यहाँ पर वहाँ पर स्मूथनिंग ही है, और मैंने किया अप्लाई। तो देखिए कितनी अच्छी स्मूथनिंग हो गई है ना, इसने की फ्रेम काफ़ी कम कर दिया। अब इसकी आप चाहो तो, ओ सॉरी, इसकी आप चाहो तो स्मूथनिंग दोबारा भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है मैंने किया। और देखिए और स्मूथनिंग हो गई है, अब कितना अच्छा होगा ये देखिए, देख रहे हो। सेम चीज़ जब आप wiggler लगाते हो, अब मैंने इसकी पोजीशन के ऊपर भी यहाँ पर एक wiggler लगाया और मैंने किया, ये देखिए स्पेशल आ रहा है क्योंकि मैंने इसमें पोजीशन चेंज करी है। मैंने किया अप्लाई, तो देखिए इसने कितने सारे की फ्रेम लगा दिए हैं और जो इसका मूवमेंट होगा देखिए कितना गंदा सा आ रहा है। मुझे इसकी स्मूथनिंग करनी है इस मूवमेंट की, wiggler तो लगाया मैंने पर इसकी मुझे इसकी स्मूथनिंग करनी है, तो इसी प्रॉपर्टी को चूज़ किया, smoother में गया और special key frame, special key frame है ना ये तो, और किया अप्लाई, तो देखिए इसकी, इसकी भी स्मूथनिंग कर दी इसने। तो कभी अगर आपको पाथ ड्रॉ करना पड़ा, आपने wiggler लगाया और वो बहुत ज़्यादा जैकेट हो रहा है और आपको थोड़ा सा उसमें की फ्रेम्स कम लगाने हैं, क्योंकि की फ्रेम जितने कम होंगे, जितने एंकर पॉइंट्स कम होंगे, उतना आपका ज़्यादा जो पाथ होता है वो smooth हो जाता है। तो ये चार चीज़ें थी जिनके बारे में बताया। थोड़ा सा प्रैक्टिस करना क्योंकि आगे जाके इस चीज़ की आपको बहुत ज़्यादा हेल्प लगेगी भी जब आप एनिमेशन वगैरह बनाओगे। तो ये था symmetry. आप symmetry कैसे मेंटेन कर सकते हो। time reverse keyframe में हमेशा ध्यान रखिएगा, आपको एक, एक की फ्रेम से नहीं, कम से कम दो या दो से ज़्यादा की फ्रेम चाहिए होंगे। और smoother और wiggler मैंने आपको क्लियर किया, smoother से आप क्या कर सकते हैं, wiggler से आप क्या कर सकते हैं। और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता भी है कि आपने देखा भी होगा आजकल ये ना काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है। और मुझे लगता है कि शायद आ, मैंने यूट्यूब पे देखा, पहले पहले मैं यूट्यूब इतना नहीं देखता था, पर अभी जब यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया, थोड़ा यूट्यूब देखना स्टार्ट किया, थोड़ा बहुत आइडिया लगे कि चैनल कैसे चलाना है, इसलिए तो मैंने देखा काफ़ी लोग टेक्स्ट का टेक्स्ट को यूज़ कर रहे हैं और जो एनिमेशन लगाते हैं वो wiggler से आप थोड़ी देखा होगा आपने टेक्स्ट ऐसे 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 हिलता रहता है, wiggler से अचीव कर सकते हो उससे। और ऑडियो स्पेक्ट्रम का आपने देखा होगा कि ऑडियो के बीट्स के हिसाब से वो लोग की फ्रेम जनरेट करते हैं, पर की फ्रेम बहुत नज़दीक नज़दीक जनरेट हो जाते हैं, जिन, जिनको आप smoother से ठीक कर सकते हो। मैं बताऊंगा, वो भी आपको बताऊंगा, smoother लगाएंगे हम लोग उसमें भी वो कैसे होता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट class में, और नेक्स्ट class में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ शेप लेयर्स, और शेप लेयर्स समझने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि शेप लेयर एक, एक ऐसा है कॉन्सेप्ट है After Effects के अंदर जो बहुत कंफ्यूजिंग है, बहुत कॉम्प्लेक्स है। अगर आपने इसके इसके हिरार्की, इसके स्ट्रक्चर को नहीं समझा तो आ, मैं अच्छे से समझा दूंगा, टेंशन मत लो, आप लोग जानते ही हो मुझे, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, नहीं समझ में आएगा दोबारा तिबारा समझाऊंगा, क्योंकि मैं आगे आ, मैं चाहूँगा आप After Effects में आगे तभी बढ़ो जब आपको शेप लेयर अच्छे से क्लियर हो चुके हो, क्योंकि शेप लेयर्स बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं After Effects के अंदर। चलिए ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।